प्रद्रसको नमस्कार मैं पंडित जी एस कोसिक आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल जी एस घृत कोसिक में आज मैं आपको बताने वाला हूँ सरकारी नोकरी पाने के कुछ अच्चूक उपाए आज का जो कारिकरम है विसेश रूप से उन बच्चों के लिए बेहद खास होने वाला है जो बच्चे लगातार सरकारी नोकरी के लिए परियास कर रहे हैं लगातार महनत कर रहे हैं लेकिन फिर भी उनको सफलता नहीं मिल पा रही है कभी दो नमबर से रह जाते हैं कभी पांच नमबर से रहे जाते हैं और कभी दस नमबर से रहे जाते हैं लगातार मेहनत करने के बावजुद भी वो सफल नहीं हो पा रहे हैं तो ऐसे बच्चे यदि ये उपाये करते हैं तो निश्चित रूप से उनको लाब मिलेगा और सरकारी नोकरी में जो बिघन आ रहा है जो बाधा आ रही है वो दूर हो जाएगी जो बच्चे महनत नहीं करते हैं लगातार प्रियास नहीं करते हैं और सोचते हैं कि ये उपाये करने से ही उनको नोकरी मिल जाए तो बिलकुल भी नहीं होगा ऐसा देखिए सरकारी नोकरी पाने के लिए कड़ी महनत करने की आवशकता होती है लगातार प्रियास करने की आवशकता होती है यदि आप कड़ी महनत करते हैं लगातार प्रियास करते हैं और फिर भी आपको नोकरी नहीं मिल रही है तो ऐसी सिच्वेशन में यदि ये उपाय आप करते हैं तो आप के लिए रामबान सिद्ध हो सकते हैं जनम कुंडली का जो दसमा भाव होता है वहां से किया जाता है नोकरी का विचार चाहे वो सरकारी हो या फिर प्राइवेट हो या फिर बेपार हो क्योंकि केरियर का विचार हम दसम भाव से ही करते हैं और जनम कुंडली का जो छटमा भाव होता है वहां से किया जाता है कमपेटिशन का और प्रिक्षा का विचार यदि जनम कुंडली के दसमे और छटमे भाव का किसी भी परकार से सम्मंद बन जाए तो ऐसे जातक को नोक्री ही करने चाहिए नोक्री ही करना उसके लिए ठीक रहता है प्रदर्सकों कारे करम को आगे ले करके चलूं इससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूंगा यदि आप चैनल पर नए है और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारे आने वाली इसी परकार की नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप आसानी से देख पाए तो प्रेदरसको आएए जानते हैं वो अच्चूक उपाई पहला जो उपाई है वो बनता है रवीवार के दिन का मैं तो ये कहता हूँ ये उपाई आप हर रोज कर देजिए येदि हर रोज करने का समय आपके पास नहीं है तो रवीवार के दिन तो आपने ये उपाई जरूर करना है करना क्या होगा? सुभह जल्दी उठना होगा सनान आदी से निवर्त हो करके लाल रंग के वस्तर धारन करने होगए येदि लाल रंग के वस्तर आपके पास नहीं है तो कोई भी लाल रंग का कपड़ा आप ले लीजिए और आसन पर उसको बिछा दीजिए और उसको उपर आप बैठ जाईए अपने सामने एक तांबे का लोटा रख लीजिए तांबे के लोटे में क्या होना चाहिए सबसे पहले उसके अंदर छोड़ा सा गंगा जल डाल लीजिए उसके बाद उसको सुद जल से भर लीजिए और उसके बाद गाएं का जो घी होता है उसकी साथ बूंद उस जल में डाल लीजिए यदि गाएं का घी आपके पास नहीं है, तो फिर भैंस का आप प्रियोग में कर सकते हैं, यदि वो भी नहीं है, तो फिर डिब्बे वाला जो घी आता है सहरों में, वो भी आप प्रियोग में ला सकते हैं, तो साथ बूंद घी के उस जल में डाल लेजिए और इस लोटे को अपने सामने रख लीजिए, लोटा तांबे का होना चाहिए. दूसरा, एक शुद्ध देशी घी का दिपक आप जला लीजिए और वो भी अपने सामने रख लीजिए. उसके बाद एक मंतर का जाप आपने करना है. मंतर कौन सा है? आप सक्रिन पर देख लीजिए और इसका उचाण में कर देता हूँ. ओम, हरां, हरें, हरों, सें, सुरियाई नमहे. मंतर क्या है? ओम, हरां, हरें, हरों, सें, सुरियाई नमहे. तो इस मंतर का जाप आपने 108 बार करना है. 108 बार मंतर का जाप करने के बाद ये लोटा आपने उठाना है और सुरिय भगवान को डे देना है किस परकार से देना है जब आप सुरिय भगवान को अरग दे रहे हैं तो उस समय जो आपके हाथ है वो कम से कम सिर से एक फुट की उचाई पर होने चाहिए इस परकार से आपने देना है और बोलना क्या है उम श्री सुर्याए नमह जब आप अरग दे रहे हैं अरग देने के बाद आपने हाथ जोड़ करके सुरी नायन भगवान से परातना करनी है हमारी कुंडली में ऐसा योग बनाओ कि हमें सरकारी नोकरी जल्द से जल्द मिल जाए हम जो मेहनद कर रहे हैं जो प्रीशरम कर रहे हैं उसका फल हमें मिल जाए इस ऐसी हम पर आप किरपा करें तो इस परकार से आप रातना कर सकते हैं ये उपाई आप हर रोज भी कर सकते हैं यदि हर रोज नहीं कर सकते हैं तो रविवार के दिन ये उपाई आपने जुरूर करना है ये उपाए करने से सरकारी नोकरी में जो विगन वादा आती हैं जो अरचने आती हैं वो दूर हो जाती हैं और कहीं ने कहीं सरकारी नोकरी का योग बन जाता है तो प्रदर सको अब बात करते हैं दूसरे उपाए की दूसरा जो उपाए हैं वो करना है सो मार के दिन करना क्या होगा एक स्टील का लोटा आप ले लीजिए उस स्टील के लोटे में सबसे पहले थोड़ा सा गंगा जल आप डाल लीजिए उसके बाद थोड़ा सा कच्चा दूद आप उसके अंदर डाल लीजिए उसके बाद उसको सुद जल से भर लीजिए उसके बाद उसमें थोड़ा सा मीठा डाल लेजिए, मीठे में क्या लेंगे, आप मिसरी दाना ले सकते हैं, आप इसमें चीनी डाल सकते हैं, थोड़ी सी डाल लेजिए, उसके बाद इसमें चावल डाल लेजिए, चावल बिल्कुल साप सुत्रे होने चाहिए, कितने से डालेंगे, केवल इतने से चावलिस में लोटे में डाल लीजिए और इस जल से सिवलिंग का अभी सेक करवा दीजिए सोमार के दिन सुभह के समय किसी भी सोमार से आप शुरू कर सकते हैं और लगातार 16 सोमार ये प्रियोग आप कर दीजिए जब आप सिवलिंग पर ये जल अरपित कर रहे हैं तो मन ही मन में बोलना है क्या? ओ नमह शिवाए इस प्रकार से आपने बोलना है और धार बना करके सिवलिंग पर इस जल को अरपित कर दीजिए और उसके बाद हाथ जोड करके संकर भगवान से प्रातना कीजिए कि हे संकर भगवान मेरी कुंडली में जो भी दुर्योग बने हुए हैं उनका समन करें सरकारी नोकरी में जो विगन बादा आ रही है उससे मुझे छुटकारा दिलाएं और जल्द से जल्द कोई ऐसा योग बनाएं कि मुझे सरकारी नोकरी मिल जाएं तो इस परकार से आप रात्मा कर सकते हैं ये उपाय करने से भी सरकारी नोकरी में जो विगन बादा आती हैं उनसे छुटकारा मिलता है अब बात करते हैं तीसरे उपाय की तीसरा जो उपाय है वो आपने मंगलवार के दिन करना है शुकल पक्स के किसी भी मंगलवार के दिन से इसकी शुरुवात आप कर सकते हैं और लगातार साथ मंगलवार ये उपाय आपने करना है यदि आप ज़्यादा करना चाहें तो 21 मंगलवार भी कर सकते हैं करना क्या होगा? एक पॉष्टर आप ले आईए बाजार से पॉष्टर कौन सा? हनुमान जी का उड़ते हुए हनुमान जी का एक पॉष्टर आपने ले के आना है घर में जहां आप पूजा करते हैं घर का जो मंदिर है उस मंदिर में आपने उस पोश्टर को लगा देना है अब शाम के समय या फिर सुभै के समय उस पोश्टर के सामने एक शुद देशी घी का दिपक आपने जलाना है और उस पोश्टर के सामने बैठ कर तीन बार हनुमान चालिसा का पाठ करना है तीन बार हनुमान चालिशा का पाठ करके हनुमान जी से प्राथना करनी है कि हे हनुमान जी मेरी कुंडली में कोई दुर्योग बना हुआ है तो उसका समन कर दीजिए उसका निवान कर दीजिए और सरकारी नोकरी पाने में जो भी विगनवादा आ रही है उन से भी मुझे छुटकारा दिलाईए और कोई न कोई ऐसा योग, ऐसा चमतकार कीजिए कि जल्द से जल्द मुझे सरकारी नोकरी मिल जाए तो इस परकार से आप रात ना कर सकते हैं तीन बार हन्मान चालिसा का पाठ करके शुकल पक्ष के किसी भी मंगलवार से शुरू कर दीजिए और लगातार आप ये कर दीजिए अब बात करते हैं चोथे उपाय के जब भी आप नोकरी के लिए इंट्रिव देने के लिए जाते हैं चाहे वो सरकारी नोकरी हो या फिर प्राइवेट नोकरी हो तो जब आप घर से निकलते हैं तो आपने गुड और दही का सेवन करके ही घर से निकलना है यदि आप गुड और दही खा करके नोकरी के लिए इंट्रिव देने के लिए जाते हैं या फिर किसी भी काम के लिए बहार जाते हैं तो उस काम में आप सफल होते हैं यदि आप दही और गुड का सेवन करके निकलते हैं तो जब भी आप किसी भी नोकरी के लिए घर से निकलते हैं तो आपने दही और गुड का सेवन करके ही निकलना है यदि आप ऐसा करते हैं तो भी आपको सफलता मिलती है तो प्रदरसको ये थे आसान से उपाई सरकारी नोकरी में विगनबाधा को दूर करने के यदि आप कड़ी महनत करने हैं लगातार प्रियास कर रहे हैं और ये उपाई भी साथ में कर लेते हैं और निश्चित रूप से आपको लाब मिलेगा और सरकारी नोकरी आपको मिलेगी प्रदर्सको यदि आप अपनी जनम कुंडली का विशलेशन मुझसे करवाना चाहते हैं जनम कुंडली के आधार पर ये जानना चाहते हैं कि आपको सरकारी नोकरी मिलेगी या नहीं या फिर आपको private नोकरी करनी पड़ेगी या फिर आपको business करना चाहिए विबसायक करना चाहिए इन सब के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो सक्रीन पर दिये गए WhatsApp नंबर पर आप अपनी जनम डिटेल मेरे पास भेज सकते हैं और अपनी जनम कुण लिका सटिक विशलेशन मुझसे करवा सकते हैं मैं पूरी पूरी कोशिस करूँगा आपकी साहेता करने की तो परदर सको यदि आपको कारिकरम अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आप हमसे जुड़े रहें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार